जय हिंद, good evening, welcome to study powerpoint, this is Ankit Maurya. आज है 9 फरवरी 2021 और इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं पॉलिटेक्निक, UP Polytechnic के फर्स्ट सेमेस्टर Applied Chemistry का Model Paper लेकर के, जो कि 2019 में दिसंबर में आपका एग्जाम हुआ था, उसी का पेपर एक Model Paper के तौर पे मैं दिखाने वाला हूं। तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिए और देखिए कि किस तरीके से आप फर्स्ट ईयर में हैं, किस तरीके से बीटीयूपी का जो क्वेश्चंस आते हैं, आप यहाँ से देख करके कुछ बेनिफिट आपको मिलने वाला है। और हाँ, ज़्यादा मतलब ज़रूरत है तो एक कॉपी और एक पेन निकालो, इस Model Paper को जो भी क्वेश्चंस लिखे उसको लिख भी लो। चलिए दिखाते हैं कुछ। देखो इस तरीके का आपको सामने दिखेगा Model Paper. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, जैसे इंपॉर्टेंट चीज़ों में क्या इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे रोल नंबर भरा जाएगा। अभी आपको रोल नंबर नहीं मिला होगा, इनरोलमेंट नंबर सिर्फ मिले हैं, तो रोल नंबर कहाँ से मिलेगा? अभी देखिए जैसे ही आपका एडमिट कार्ड आ जाता है तो उस पर ही रोल नंबर लिखा रहेगा और आप भूल कर भी गलती नहीं करेंगे कि रोल नंबर की जगह पर हम यहाँ पे क्या भरते भाई, इनरोलमेंट ई एन नंबर जो होता है इसको नहीं भरना है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या भरेंगे, यहाँ पे आप हमेशा रोल नंबर ही भरेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप क्या भरेंगे, रोल नंबर। दूसरा इसमें एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि यहाँ पे जो पेपर कोड दिया ये कहाँ भरते हैं, इस पेपर कोड को देखिए, वो जो कॉपी होती है जिसमें आप लिखेंगे आंसर शीट, उसमें इसको भरने को मिलता है वहां पे भी, और शायद एक कोई स्लिप वगैरह आती है जिसमें साइन वगैरह करते हैं, शायद वहां पे भी भरने को कहा जाए, लेकिन कॉपी वगैरह में। लेकिन एक बात और बताना चाहता हूँ, कुछ भी अगर पेपर में मतलब जो कॉपी मिलेगी आंसर शीट उसमें भरने वाला जो सिस्टम होता है, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ना, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ आप नहीं भरे तो अच्छा है। बाकी वीडियो में एक मतलब जो गाड़ी करेगा उससे पूछ लीजिएगा, नहीं भरे अपने मन से मत भर दीजिएगा। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक हमने वीडियो दी है जिसमें कि हमने दिखाया कि किस तरीके से बीटीयूपी कॉपी देखने में लगती है और उसे भरते कैसे हैं, उसको देख लीजिएगा। चलिए देखिए यहाँ पे ना सीधे सीधे क्या लिख दिया गया है कि 2019 का यह board paper है, और बाकी यहाँ पे क्या लिखा रहेगा कि फर्स्ट सेमेस्टर की बहुत सारी ब्रांचें हैं जिसमें कि यह पेपर कॉमन है। तो देख सकते हैं कि इतनी सारी ब्रांचें हैं, जैसे electrical, civil, mechanical, electronics, communication, sorry computer science, इस तरीके की ब्रांचें, IT वगैरह हो गया, केमिकल हो गया, और इस सभी ब्रांचों में यह पेपर कॉमन होता है, तो ये सभी के लिए है। तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ सीधे सीधे लिख दिया गया है कि Applied Chemistry ढाई घंटे में आपको पेपर करने हैं, मैक्सिमम 50 नंबर, मिनिमम 17 नंबर। यही 17 नंबर से अगर कम होता है तो आपका क्या हो जाएगा, बैक लग जाएगा। क्या लग जाएगा, बैक लग जाएगा। और बैक लगने पर क्या करना है आपको, बैक लगने पर अगर आपने अच्छा प्रदर्शन किया है तो रीचेक डालिएगा। अगर तो आपको विश्वास है कि आपने अच्छा कुछ किया है तो रीचेक डालिएगा। अगर अगर आपको विश्वास है कि हमने नहीं किया है तो आप कुछ मत डालिएगा, और स्क्रूटनी तो भूल कर भी मत डालना, उसमें बहुत कम चांस रहते हैं कि कुछ क्लियर वगैरह हो। चलिए अब यहाँ आप देख सकते हैं सब्जेक्ट का नाम ही लिखा है, इंग्लिश वाले को छोड़ देते हैं, हम सीधे हिंदी वाले पे चलते हैं, आपको हिंदी वाला दिखाते हैं, क्योंकि हमारे पास जो स्टूडेंट हैं वो नंबर ऑफ स्टूडेंट ना हिंदी वाले ज़्यादा हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और था, इंग्लिश वाले में मैं दिखा देता हूँ, इसकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस टाइप की हैं। जैसे सबसे पहला यहाँ पे ना कहा जा रहा है कि सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने हैं, और यहाँ पे क्या करना है, अ, अगर हिंदी इंग्लिश वाला किसी को इंग्लिश आता है तो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हिंदी वाला देख सकता है, और हिंदी अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इंग्लिश वाला दोनों देख सकता है, इसमें बताया गया है। और तीसरा बताया गया है कि आपको पेपर पेज और मोबाइल फ़ोन नहीं यूज़ करने हैं, स्टूडेंट के लिए नॉट अलाउड है, ठीक है। कैलकुलेटर वगैरह नहीं अलाउ है, वो कैल्सी वगैरह बाद में अलाउ होगा जब दूसरा कोई सब्जेक्ट आता है उसके लिए। चलिए अब इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं। ये देखिए सबसे पहले क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन किस तरीके का आता है? सबसे पहला क्वेश्चन जो होता है ना उसमें 12 क्वेश्चन दिए रहेंगे, कभी-कभी 13 भी देता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन 12 रहेंगे, जिनमें से आपको ओनली 10 क्वेश्चन करना होगा। प्रत्येक क्वेश्चंस जो होंगे वह 1 मार्क्स के होते हैं। अर्थात कहने का मतलब यह हुआ कि आप अगर 10 क्वेश्चन करते हैं एक नंबर की दर से तो आपको यहाँ से 10 नंबर मिल जाएंगे। और यह जो क्वेश्चन होते हैं एक मार्क्स के, यह बहुत ही छोटे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत बड़े क्वेश्चन नहीं होते, एकदम नॉर्मली छोटा सा क्वेश्चन होता है। चलिए देखिए वह 10 क्वेश्चन कौन है, कॉपी पेन निकालिए और लिखते चलिए अगर आपको चाहिए भी है तो, ताकि इससे आपका ना प्रैक्टिस बनेगी तो आपको याद रहेगा यार यही क्वेश्चन आता है पेपर में आसानी से लिख ले जाओगे। और चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, तो कहा जा रहा है सिग्मा और पाई बंध क्या होता है, इसको डिफाइन कीजिए यानी परिभाषित कीजिए। अगला देखिए क्या दूसरा क्वेश्चन कहा जा रहा है, थ्री पी इलेक्ट्रॉन के एक और यम के मान लिखिए, ठीक है, सॉरी एक नहीं है यल है, ठीक है यल है, हालांकि वो कैपिटल में लिखा है इसलिए ऐसा यल एंड आपके क्या निकालने हैं, यम का मान निकालना है। आगे देखिए क्या है, अगला जो क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है वह डेकान का, डेक्रान का रासायनिक सूत्र आपको लिखना है। और अगला क्या है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो गैल्वनीकरण में का उपयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है, आप बताइए कमेंट वगैरह में अगर आपको पता है तो। चलिए आगे देखिए तो फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है टेन के power minus two N O H, ध्यान दीजिएगा टेन के power minus two N O N A O H का पीएच की आपको गणना, यानी पीएच मान की आपको गणना करनी है। चलिए आगे देखिए यहाँ पे क्या है, टिक लगाने वाला आ गया, हालांकि टिक लगाने वाला वही कर पाएगा जो भाई इसे पढ़ा होगा। चलिए देखिए क्या है अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में यह कहा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अणु एस पी थ्री संकरित नहीं है, यानी एस पी थ्री कौन सा हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। तो आप बताइए इन, इन चारों में से कौन सा सही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यह भी हो जाएगा। अगला देखिए, अगला यहाँ पे भरने टाइप का रहा, हालांकि भरने का ये चाहे आंसर का ये बात एक ही है। तो यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन किस प्रकार का है, अगले क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि पानी में अस्थायी कठोरता डॉट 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 क्या भरना है इसमें बताइए, की उपस्थिति के कारण होता है और अस्थायी कठोरता की उपस्थिति, अस्थायी कठोरता और यहाँ भी भरना है कि उपस्थिति के कारण क्या होता है, यानी अस्थायी कठोरता और अस्थायी कठोरता के साथ क्या, पानी के साथ मतलब रिएक्शन वगैरह के बारे में पूछा जा रहा है, तो क्या होता है भाई वो आपको बताने हैं। चलिए अगला आपको ठोस स्नेहक के बारे में बताना है। किस स्नेहक के बारे में? ठोस यानी सॉलिड लुब्रिकेंट के आपके बारे में, स्नेहक लुब्रिकेशन या लुब्रिकेंट के बारे में आपको बताने हैं। और एक देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लगभग मैंने देखा है कि हर साल यह क्वेश्चन आता ही रहता है, बीओडी और सीओडी। ठीक है, बीओडी और सीओडी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको तो पक्का याद कर लीजिए। हो सकता है कि आपके पेपर में ना तो किसी किसी न किसी पेपर में या कई सेट बनते हैं तो उसमें किसी न किसी सेट में जरूर देखने को मिलेगा। अगर अगली क्वेश्चन की बात करें तो देख सकते हैं लिखा गया है अगला क्वेश्चन, तेल गैस डॉट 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 के भंजन द्वारा प्राप्त की जाती है। तो तेल गैस किसके भंजन के द्वारा प्राप्त की जाती है आप बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहा जा रहा है इस क्वेश्चन में, प्रोड्यूसर गैस मिश्रण है, ठीक है, किसका मिश्रण है, और यहाँ पे आपको बताना है, दो ऑप्शन में है, इस दोनों को भरना है। और यह भरने वाले अभी 2019 से यह पैटर्न चेंज हुआ है, जबकि इससे पहले जो होते थे उसमें यह भरने वाले सिस्टम नहीं चलते थे, ठीक है, ये आप ध्यान दीजिएगा। क्या है, समय समय पर बीटीयूपी भी अपना जो पेपर का सिस्टम है थोड़ा बहुत पैटर्न चेंज करने लगता है। आगे देखिए अगला आपका जो है नेक्स्ट लास्ट नंबर क्वेश्चन यानी पहले का, आवर्त सारणी में सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मकता वाले तत्व कौन से समूह में, ठीक है, कौन से समूह में रखे गए हैं, तो आपको कौन से समूह में जो उसका आंसर होगा वो यहाँ पे भरा जाएगा, आप यहाँ पे भर के बताइए। तो इस प्रकार से आपने देखा कि 12 क्वेश्चंस टोटल दिए गए थे, जिसमें से 10 क्वेश्चन यानी 10 क्वेश्चंस आपको करने थे और 10 नंबर आसानी से मिल जाएगा। और देखिए इसमें वही क्वेश्चन पहले टच कीजिएगा जो आपको पहले आ रहे हैं, ये मत करिएगा कि कोई कर ले इधर उधर से, ठीक है। तो आप पहले वो क्वेश्चन इसमें मतलब पहला जब स्टार्ट कर रहे हैं तो वो क्वेश्चन लिखिए जो पहले आपको अच्छे से आ रहे हैं। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की, इसकी क्या भाई टर्म एंड कंडीशंस वगैरह होती हैं। यह क्वेश्चन इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन छह क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको पांच क्वेश्चंस करने होंगे। एवरी क्वेश्चंस आपके टू मार्क्स के होते हैं, अर्थात आप यहाँ से पांच, यहाँ से अगर आप पांच क्वेश्चन करते हैं दो नंबर की दर से, तो आपको यहाँ से टोटल कितने नंबर, दस नंबर बड़े ही आसानी से मिल जाएंगे। तो चलिए देखिए जरा, तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। पहला क्वेश्चन, पानी के एक नमूने में सी ए एस ओ फोर का, ठीक है, इज इक्वल टू दो सौ चार मिलीग्राम प्रति लीटर होता है, ठीक है, इतना इसका मात्रा बताई गई है। पीपीएम में इसकी कठोरता की गणना करनी है, जो कि एक न्यूमेरिकल टाइप का है, ठीक है, आपने इसका प्रैक्टिकल किया होगा। चलिए आगे देखिए, तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बंधित आणविक कक्षक, ध्यान दीजिएगा, बंधित आणविक कक्षक एवं प्रतिबंधित आणविक में भेद स्पष्ट करना है, यानी अंतर बताना है आपको बंधित आणविक कक्षक और प्रतिबंधित आणविक में, इन दोनों में क्या अंतर होता है। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन बहुलक से आ रहा है, पॉलीमर से आपका क्या है, जैवापकर्षी, ठीक है, जैवापकर्षी बहुलक किसे कहते हैं, उदाहरण और उपयोग दोनों ही आपको बताने हैं। नेक्स्ट अगर बात करें क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं सीधे सीधे कहा जा रहा है कि थ्री पी सिक्स इलेक्ट्रॉन के चारों क्वांटम संख्या एन, एल, एम, एस इन सभी के मान बताने हैं, जो कि मुझे यह क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन लग रहा है, ठीक है। हालांकि हमने इसकी कुछ वीडियोस वगैरह बनाई है तो वो भी डिस्क्रिप्शन में दी गई, आप लोग उसको देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन ये भी बहुत सरल है, डिफिनेशन टाइप का है। डिफिनेशन टाइप में क्या कहा जा रहा है इसमें, संकरण यानी हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है और एसपी संकरण को उदाहरण द्वारा समझाइए। देखिए आप संकरण एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दो तीन संकरण आपके हैं, S P, S P two, S P three, इन सबको पढ़ लीजिए अच्छे से, जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे, पेपर में आ गया तो लिख देना। अगला देखिए क्या है, पाउली का अपवर्जन का सिद्धांत। पाउली का अपवर्जन एक मतलब रूल है, मतलब सिद्धांत थियरी है, एक वैज्ञानिक के द्वारा, पाउली वैज्ञानिक द्वारा दिया गया है, इसको पढ़ लीजिएगा, यह भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर में अल्टरनेट करके, यानी एक के बाद एक साल नहीं आया तो अगली साल हो सकता है कि लगातार दो साल दे दे, तो यह आता रहता है। आगे चलिए कुछ और भी इंपॉर्टेंट इसी मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या, इसी का लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन में कौन सा क्वेश्चन क्या है कि आईयूपीएसी नाम आपको लिखना है, आईयूपीएसी नाम लिखना है, तो इसमें सबसे पहले आपको बताना है C S three C double O H किसका सूत्र होता है, तो आपको ये लिखना है। और दूसरा क्या है आपका, आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट आपका है C S three C H C H two C और ट्रिपल बॉन्ड दे करके सी एच लिखा गया और नीचे यहाँ पे देख सकते हैं क्या लगा है, सी एच थ्री लगा हुआ है। तो यह किसका भाई आईयूपीएसी नेम है, आप कमेंट में जरूर बताइए, या फिर नहीं पता है तो आप कहीं से पता करिए। यानी कि यह देखिए आईयूपीएसी कुछ कंफर्म नहीं था कि यही वाला आएगा। आईयूपीएसी अगर आपको पढ़ना है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको इस पर प्रैक्टिस करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपका बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कितने नंबर का होता है पहले ध्यान से देखिए। नेक्स्ट में मतलब नया जो आपका तीसरा क्वेश्चन देखने को मिलेगा वह उसमें आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनमें से आपको सिर्फ दो क्वेश्चन के जवाब देने पड़ते हैं। दो क्वेश्चन और प्रत्येक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होता है, अर्थात आप दो क्वेश्चन पांच नंबर की दर से करेंगे तो आपको यहां से दस नंबर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा। चलिए देखिए तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कह रहा है यह एक न्यूमेरिकल टाइप का है, ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान देंगे। और एक बात और मैं याद दिलाना चाहता हूँ, अगर पेपर में आपको न्यूमेरिकल आए तभी कीजिएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल में अगर थोड़ा सा गलत हुआ तो पूरा गलत हो जाएगा।
जिस वजह से एक भी मार्क्स यहाँ से नहीं मिलेंगे। लेकिन यदि आप वहीं पे थियरी लिखते हैं तो आपको कुछ न कुछ मार्क्स वहां से जरूर मिलेंगे। तो कोशिश कीजिएगा सबसे पहले जो आप प्रायोरिटी देंगे वो किसको देंगे प्रायोरिटी, वह देंगे आप थियरी को, क्योंकि भाई उसमें नंबर कुछ ना कुछ मिल जाएंगे। अगर न्यूमेरिकल आता है एकदम अच्छे से तभी कीजिएगा। चलिए देखिए क्या कह रहा है न्यूमेरिकल में, आप इस पर एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, नहीं आता तो अपने टीचर से पूछ लीजिए। कहा जा रहा है पॉइंट सेवन टू ग्राम ईंधन में अस्सी परसेंट कार्बन है को जब बम कैलोरी, ठीक है, बम कैलोरी मीटर में पूर्ण दहन करते हैं तो तापमान में 2.4 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होती है। बम कैलोरीमीटर में 250 ग्राम पानी है और कैलोरीमीटर का जल तुल्यांक कितना 150 ग्राम है, तो ईंधन के ऊष्मीय मान, ठीक है, उच्च ऊष्मीय मान, एक निम्न होता है एक उच्च ऊष्मीय मान, तो आपको उच्च ऊष्मीय मान की गणना करनी है। तो मुझे तो नहीं लगता कि इस वाले क्वेश्चन को, अ, 100 में से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट, हंड्रेड परसेंट में तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट इसको टच नहीं करेंगे, सिर्फ दस ही परसेंट होंगे जो इसको टच करेंगे, क्योंकि बिकॉज, अ, थियरी पे सब ज़्यादा फोकस करते हैं इसमें। चलिए आगे देखिए, आगे वाला मतलब नेक्स्ट जो नंबर क्वेश्चन वो भी बहुत मस्त क्वेश्चन है। कैसे मस्त है पहले देखिए दूसरा क्वेश्चन तीसरे का, इसमें क्या है ना, देखो ये कितने नंबर का, ढाई नंबर एंड 2.5 नंबर और ये भी 2.5 नंबर, तो इसमें क्या एक दो दिया है, तो जरूर से आप कुछ ना कुछ अगर इसमें देखो, अ, दस दस लाइन लिख देते हो दोनों में, तो अगर उसने डेढ़ डेढ़ नंबर भी दिए तब पर भी आपको 3 मार्क्स यहाँ से मिल जाएंगे आसानी से, ठीक है, 3 नंबर आपको आसानी से मिल जाएंगे। लेकिन अगर वही पूरा रहता तो ती-, अगर आप पूरा मतलब पूरा जैसे अभी आपने ऊपर वाला क्वेश्चन देखा वैसे रहता क्वेश्चन तो उतने मतलब नंबर मिलने के बहुत कम चांस रहते हैं। 3 नंबर अगर हालांकि अगर कम लिख दिया तो 3 नंबर से कम ही देगा, पूरा लिखोगे 3 ही नंबर तक पर देगा, लेकिन इस वाले में हो सकता है 4 भी आपको मिल जाए। आगे देखिए को, अ, इसमें क्वेश्चन बता दूं क्या है, R D X, R D X क्या होता है इसको आपको बताना है, और टेफ्लॉन, आपको आर डी एक्स और टेफ्लॉन के बारे में यहाँ से आपको बताने हैं। चलिए आगे देखिए तो अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर क्वेश्चन जो है, तीसरे क्वेश्चन में क्या करना है, दो का इसमें भी उत्तर देना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको बताने हैं वैद्युत रासायनिक संक्षारण क्या होता है, और दूसरा संक्षारण से बचाव, यानी कहीं पे संक्षारण हो रहा है उससे हम कैसे बच सकते हैं, मतलब उसको जो भी जिसका भी क्षारण हो रहा है उसको हम कैसे बचा सकते हैं, इसके बारे में लिखना है। और यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, तो आप संक्षारण वाला भी चैप्टर थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लीजिएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। इसमें किस कितने क्वेश्चन आते हैं, टोटल 3 क्वेश्चन आएंगे। कितने करने होते हैं, 2 क्वेश्चन करने होते हैं। एवरी क्वेश्चन जो होता है 5 मार्क्स का होता है, यानी 2 क्वेश्चन 5 नंबर की 10 दर से आप करेंगे तो आपको यहाँ से 10 नंबर मिल जाएंगे बड़े ही आसानी से। चलिए देखिए अगला क्या है इसमें, इसमें सबसे पहले आपको क्या पर, क्या कहा जा रहा है, किसकी डिफिनेशन देनी है। देखिए ये इस वाला क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इस टाइप का, क्योंकि इसमें दो दो दे रहा है तो बड़े आसानी से कर ले जाओगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन नंबर अच्छा मिल सकते हैं। सबसे पहले आपको स्नेहक, ठीक है, स्नेहक यानी लुब्रिकेंट को परिभाषित करना है, और स्नेहक जो होता है, ठीक है, इसके कार्य भी लिखने, यानी स्नेहक क्या क्या करता है। चलिए स्नेहक आप बता देंगे। अगला देखिए आपको बताना है कि बफर विलयन क्या होता है और बफर विलयन के प्रकार विथ एग्जाम्पल आपको लिखने हैं, इस बात का भी आपको ध्यान होना चाहिए। चलिए इसमें देखिए आपका हो गया पहला। अब इसमें देखिए दूसरे में भी कई क्वेश्चंस दिए हैं, जैसे दूसरा भी काफी अच्छा क्वेश्चन लग रहा है देखने में। ये देखिए अगर इसमें चच्चर लाइन लिख देंगे फोर फोर लाइन तो भी आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा। क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित बहुलक यानी पॉलीमर में किन्हीं दो के निर्माण विधि का आपको बताना है, या तो आप डेक डेक डेक्रान आप बता दीजिए, या नाइनाल सिक्स बताइए, या बूना एस बताइए, या पीवीसी बताइए, ठीक है, पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है पीवीसी। तो आप इनमें से कोई भी दो का आपको आंसर देना है। और अगर, अगर इसके लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जो कि आपको क्या ना डिफरेंस बिटवीन लिखना है, अंतर लिखना है किसके किसके बीच, विद्युत संयोजक बंध और सहसंयोजक बंध, ठीक है, आपको इलेक्ट्रोवैलेंट आपका बॉन्ड के बीच में लिखना है और आपका क्या सह कोवैलेंट बॉन्ड के बीच में लिखना है। तो दो चीजें यहाँ पे रही। आगे अगर आप क्वेश्चन देखेंगे, बिल्कुल पांचवें नंबर क्वेश्चन में क्या होता है कंडीशन इसकी, इसमें भी कितने क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन दिए, तीन क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन रहेंगे, इनमें से दो करना होगा, यानी आपको एक क्वेश्चन कितने नंबर का, पांच नंबर का होता है, ठीक है, यहाँ से एक क्वेश्चन आपका कितने नंबर का, पांच नंबर का, तो आप दो क्वेश्चन करेंगे पांच नंबर की दर से तो आपको दस नंबर यहाँ आसानी से मिल जाएंगे। तो चलिए देखिए, चलिए देखिए तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए आईपीएसी। आईपीएसी नेम आप कोई स्पेसिफिक पढ़ के नहीं जा सकते कि वही वाला आ जाएगा। आपकी जितनी प्रैक्टिस रहेगी और आपने जितना ज़्यादा प्रैक्टिस किया होगा आईपीएसी नेम पे उतना ही अच्छा रहेगा, ठीक है, तो आप आसानी से लिख भी ले जाएंगे। चलिए देखिए आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से देख सकते हैं, पहला कुछ इस तरीके से आईपीएसी नेम आपको बताना है क्या होगा इसका, और दूसरा अगर देखा जाए तो देखो कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है, और तीसरा यह देखो आपको मिलता है, ठीक है, और चौथा पांचवा देख लीजिए, बहुत छोटा छोटा है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और बाकी एक चीज़ मैं और आपसे कहना चाहता हूँ, आप हमें बताइए, पूछ कर किसी से बताइए, जैसे बताइए लेकिन बताने की कोशिश कीजिए। आई का क्या होता है, ठीक है, आई का क्या होता है, और यल का क्या होता है आईपीएसी नेम, ठीक है, यल का हो गया, सी, सी का क्या होगा, ठीक है, सी का क्या होगा, ई का, सॉरी ई का आईपीएसी नेम क्या होगा, एफ का क्या होगा। तो ध्यान दीजिएगा, पिछली बार जब मैं था, मतलब फर्स्ट ईयर में मैं था, तो इसी तरीके से कुछ लिखा हुआ एक, मतलब ई एफ ऐसे करके कुछ लिखा गया, तो उस समय समझ नहीं आ रहा था कि ई एफ इस तरीके का क्या आईपीएसी नेम होगा। तो ध्यान दीजिए आपको क्या करना है, ई साइप की शेप बनानी है, ठीक है, इन्हीं सब का यूज करते हुए जो आपके कार्बन हाइड्रोजन है, हाइड्रोकार्बन, इन्हीं सब की मदद से एक शेप बनानी है जिस भी शेप का कहेगा, और फिर उसके बाद उसका आईपीएसी नेम बताना होगा, ठीक है। मैं अवेयर कर दे रहा हूं क्योंकि मेरे साथ यह घटना घटी थी, मैं सोच रहा हूं आपके साथ ऐसा ना हो।
अगला अगर क्वेश्चन आप देखेंगे, यह देखिए क्या होता है जब या जबकि करके लिखा होता है, और यह क्वेश्चन इंटर में आप रहे होंगे तब भी यह क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछता है और हाई स्कूल में भी पूछता रहता है। तो यहाँ भी यह पूछ रहा है क्या, जैसे सबसे पहला क्वेश्चन इसमें है बेंजीन सी एल टू, ठीक है, बेंजीन सी एल टू से सूर्य प्रकाश की अनुपस्थिति में अभिक्रिया करती है यफी की उपस्थिति में, तो इसके बारे में आपको बताना क्या होगा अगर ऐसा करता है तो। अगला अगर आप देखेंगे, अगला अगर बात करें तो अमोनिया में यानी A G N O three विलयन में एसिटिलीन प्रवाहित की जाती है, तो क्या होगा एसिटिलीन प्रवाहित करने में, आप बताइए। अगला देखिए सी नंबर पर क्या है, एथिलीन को क्षारी यानी के एम एन ओ फोर विलयन में प्रवाहित करते हैं तो क्या होगा। और डी नंबर की बात करें तो एसिटिलीन लाल तप्त नली में प्रवाहित की जाती है, क्या क्या मतलब क्या कारण है इसका बताइए, आपको आपको बताना है। नेक्स्ट नंबर लास्ट की अगर इसकी बात करें तो बेंजीन की अभिक्रिया सांद्र एच एन ओ थ्री और सांद्र एच टू एस ओ फोर से की जाती है तो क्या होता है, आपको ये भी बताने हैं। तो यानी यहाँ पे भी कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। यह तभी आप कर पाएंगे जब आपकी प्रैक्टिस रहेगी, ठीक। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन भी देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो इसमें देखिए दो क्वेश्चन दे दिया, एक तो थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग बहुलक। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ बहुलक वाला चैप्टर, हालांकि चैप्टर तो सब इंपॉर्टेंट है, कहाँ से आ जाएगा किस सेट में वो कहाँ कुछ नहीं जा सकता, लेकिन बहुलक वाला भी चैप्टर इंपॉर्टेंट है और आपका जो एक संक्षारण करके था वो भी इंपॉर्टेंट है। आईपीएसी नेम एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, कैसे क्या होता है वो समझ लीजिए, बाकी आप पेपर में आसानी से कर ले जाएंगे। और अगला क्या है, ईंधन का कैलोरी मान जी सी वी, ठीक है, जी सी वी और एन सी वी के बारे में आपको बताना है। तो इस तरीके से लास्ट क्वेश्चन रहा और यहीं पे आपका पेपर एंड हो जाता है। बाकी इंग्लिश मीडियम वालों के लिए मैं दिखा देता हूँ, अगर जो इंग्लिश में लिखना चाहते हैं, ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। यहाँ पे देखिए बिल्कुल उसी तरीके से define sigma and pi bond के बारे में लिखना है और इसी तरीके से केमिकल फार्मूला ऑफ, अ, डेक्रॉन के बारे में, ठीक है, गैल्वेनाइजेशन के बारे में लिखना है। इस तरीके से है आपका, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये आपका पेपर हो जाएगा। चलिए इस तरीके से देख लीजिए जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं, नहीं तो फिर कहेंगे भाई इंग्लिश वाला नहीं दिखा है, ठीक है। चलिए इंग्लिश वाला भी लगभग सब देख ही लिए होंगे, ठीक है, सब देख लिए। बस आई होप, अगर आशा करते हैं मतलब आपको वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ये सब कर दीजिए, और बाकी शेयर तो करना ही जरूरी है यार, अगर शेयर करोगे तभी आपके दोस्त को भी बेनिफिट होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलूंगा नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।